पूरे देश के साथ साथ यूपी के बुलंद शहर जनपद में भी कोरोना की बढ़ते हुए प्रभाव को देखते हुए जिले से ही कादेश पत्र के अनुसार उप जिलादिकारी रवी शंकर ने को त्वाली परिसर में किया एक वार्ता का आयोजन जिसमें नगर के समानित ज प्रिशासनिक कर्मचारियों द्वारा ही करवाया जाएगा वित्रक या उसका कोई व्यत्ती मौके पर रह सकता है मौजूद पैकेट या बैक पर नाम प्रिंट करवाने पर नहीं होगी मना ही मदद करता को समय से पूर्व करवाना होगा रजिस्ट्रेशन वित्राव का इस्थान समय और सामगरी का देना होगा पूरा विवरण इसके अलामक किसी के छेत्र में कोई गरीब कमजोर परिवार मदद पाने से वन्चित रहा हो तो दर्ज करवा दें उसका नाम साथी 25 मार्च के बाद किसी भी सभासत के छेत्र में कोई भी आया हो बाहर से तो जरूर दें प्रशासन को जानकारी जानकारी ना देने की स्थिती में उस व्यक्ति के कुरोना पॉजिटिव पाय जाने पर उस व्यक्ति के खिलाब धारा 307 वा 304 में हो सकती है कार्रवाई एक मीटिंग लिए और वो किस काले में किस वर्यासर में मीटिंग लिए या उनकारी लेते हैं कि वह मीटिंग किस लिए कि गई है लोगों से जो बैठा की गए इसका मुख्यू जानकार को को जानकारना कोई भी वेती जो 25 तारिक के बाद आया है वो अपनी जो है पैषान शिपाकर कहीं शिपाना हो, वो अपने आपको आकर शासन सब को बता दे ताकि जो है यह फोरोना की जो विमारी है आम जंता में नव है। इस दे शिकून को रखते हुए भी जो बैठक है वो महत्पूर है। उनको जो है जो आर्थिक सायता संभव होगी आधियान इत्यादी की वो हम वित्रण करने का काम करेंगे। तो उनसे मैंने यह भी कहा है कि यदि आपके पास कोई सूची है कोई जानकारी है तो निश्चित रुप से जो सूची जो है हमारे वाट्सेप पर डाल दे व्यक्तिगत रुप से आके हमारे कारयाले में हमको दे सकते हैं। ताकि यह मैं सुनिशित कर सको कि इस नगर में इस पूरे तहसील में कोई व्यक्तिग भूखा न रहें। यह सुनिशित करने के लिए तमाम जो है जो गड़माने लोग हैं जो प्रभु दनागरिक हैं जो सेरी संस्ताय हैं इन सारे लोगों को मैंने यहां पर बुलाया था। तमाम जो नगर में कोई नया आया है उस सम्मद्ध में जो लगातार प्रचात असार किया रहा है आपके मीडिया के माधन से भी मैं बताना चाहूँगा कि जो लोग भी 25 मर्च या उसके बाद आये हैं वो अपनी पहचान न चूपाएं वो अपनी पहचान आप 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 आ करा सकते हैं यदि वो अपनी पहसान च्छिपाता है और वो कारोना पाल्ची पाया जाता है उसकी वज़र से किसी ब्यक्ति की जान जाची है या कोई आदमी बिमार पड़ता है तो उसको जो है इपेडमिक एक्ट के साथ-साथ जो है उसके खिलाब धारा 307 और 304 सदोत मान जाएंगे जैसे को जिला जिकारी अभी बता कि प्रतेश वाड में यह जरूरी है सवासितों को जानकाय दने जूरी है कोई नया ज़क्ती आप उनके शेत्र में आया है और नहीं उसकी जानकाय शेपाने वाले के विज़त कारवाई की जा सकती है और साथ ही यह आदेश दि कुछी नटनागर के साथ मनीश शर्मा की रिपोर्ट ग्यामनीश सिकंदराबाद ग्यामनीश से मनीश शर्मा की रिपोर्ट